हेलो बच्चों, मैं हरेंद्र कुशवाहा, आपका Top Education चैनल में स्वागत है। और आज हम लोग बिहार बोर्ड क्लास फिफ्थ का फोर्थ लेसन पढ़ेंगे। Day by day I float my paper boats. Paper मतलब बच्चों कागज और बोट्स मतलब नाव, यानी पेपर बोट्स मतलब कागज की नाव और फ्लोट मतलब बहाना या तैराना और DAY BY DAY मतलब दिन पर दिन, यानी प्रतिदिन या रोज। यानी day by day I float my paper boats का मतलब बच्चों मैं रोज कागज की नाव बहाता हूँ। और बच्चों यह एक पोयम यानी कविता है जो रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा लिखी गई है। तो बच्चों यह पोयम पढ़ने से पहले हम लोग वार्मर पढ़ेंगे। List some of the ways by which you can send messages to your friends. Friends मतलब बच्चों दोस्त या मित्र, और मैसेज मतलब संदेश, सेंड मतलब भेजना, और वेज मतलब तरीका, और लिस्ट मतलब सूची। यानी बच्चों आप अपने दोस्तों के यहाँ संदेश भेजने के लिए कौन-कौन से तरीके अपनाते हैं, यानी किस माध्यम से आप अपने दोस्तों के पास सूचना भेजते हैं। और बच्चों इसकी एक सूची बनानी है। इसके बाद दूसरा वार्मर है, which one of this do you like the most and why. यानी बच्चों आप जो तरीका मैसेज भेजने के लिए, संदेश भेजने के लिए अपनाते हैं, उसमें से आपको सबसे अच्छा तरीका कौन सा लगता है और क्यों। बच्चों आप लोग इसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। तो बच्चों इसके बाद अब हम लोग का पोयम है, day by day I float my paper boats, one by one down the running stream. Running stream मतलब बच्चों बहती हुई धारा, और वन बाय वन मतलब एक एक करके, पेपर बोट्स मतलब कागज की नाव, और फ्लोट्स मतलब बहाना या तैराना, और DAY BY DAY यानी दिन पर दिन या रोज। यानी बच्चों कभी कहता है कि day by day I float my paper boats, यानी दिन पर दिन मैं अपनी कागज की नाव बहाता हूं, और one by one down the running stream, और एक एक करके नदी की धार में बहाता हूं। यानी बच्चों जिस तरह हम लोग बचपन में बारिश के दिनों में अधिक बारिश होने पर कागज की नाव बनाकर पानी में बहाते हैं और बहते हुए नाव को देखकर बहुत प्रसन्न होते हैं, ठीक उसी तरह कभी भी कागज की नाव को पानी की धार में बहाता है और बहुत प्रसन्न होता है, खुश होता है। In big black letters I write my name on them, And the name of the village where I live. Live मतलब बच्चों रहना, वेयर मतलब जहाँ, और विलेज मतलब गांव, नेम मतलब नाम, राइट मतलब लिखना, इन बिग ब्लैक लेटर्स यानी काले और बड़े अक्षरों में। यानी बच्चों कवि काले और बड़े अक्षरों में उस कागज की नाव पर अपना नाम और अपने गांव का नाम लिखता है जहां वह रहता है। I hope that someone in some strange land will find them and know who I am. Know मतलब बच्चों जानना, और फाइंड मतलब पाना, लैंड मतलब देश या मुल्क, और स्ट्रेंज मतलब अनजान या अजनबी, समवन मतलब कोई, और होप मतलब आशा। यानी बच्चों कवि कहता है कि उसे आशा है, उसे आशा है कि उसकी कागज की नाव किसी अनजान देश या अनजान जगह पर जाएगी और वहाँ के अनजान लोग इसे पाकर उसे जानेंगे, उसका नाम जानेंगे, उसके गांव का नाम जानेंगे कि वह कहाँ रहता है। I load my little boats with shiuli flower from our garden. Garden मतलब बच्चों बगीचा, और फ्लावर मतलब फूल, शिवली फ्लावर मतलब बच्चों एक प्रकार का फूल, और बोट्स मतलब नाव, लिटिल मतलब छोटा, और लोड मतलब भरना। यानी I load my little boats, मैं अपनी छोटी सी नाव को भरता हूँ, विद शिवली फ्लावर्स यानी शिवली फूलों से, फ्रॉम our garden अपने बगीचों के फूलों से। यानी बच्चों कवि कहता है कि वह अपनी कागज की छोटी सी नाव को अपने बगीचे के शिवली फूल से लोड करता है, यानी उस छोटी सी नाव में शिवली का फूल भरता है, रखता है। And hope that these blooms of the dawn will be carried safely to land in the night. Night मतलब बच्चों रात, और लैंड मतलब देश। सेफली, कैरिड सेफली यानी सुरक्षित ढंग से पहुंचाना। डान मतलब भोर, और ब्लूम्स मतलब फूल, होप मतलब बच्चों आशा। यानी बच्चों कवि आशा करता है कि भोर में उसकी कागज की नाव पर लोड किया गया शिवली का फूल रात में किसी अनजान जगह पर सुरक्षित पहुंच जाएगा।
यानी बच्चों, इस कविता में कवि अपने बचपन में चाहता है कि दूर देश में रहने वाले लोग भी उसे जानें, इसलिए वह कागज की नाव पर अपना नाम, अपने गांव का नाम पता लिखकर नदी की धार में बहा देता है। तो बच्चों, ये था हम लोगों का poem day by day I float my paper boats. तो बच्चों, यदि यह पोयम आप लोगों को समझ में आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और इस चैनल को भी सब्सक्राइब करें ताकि मैं जो भी वीडियो बनाऊं आप तक आसानी से पहुंच सके। और यदि कोई सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं ताकि मैं अगली वीडियो में आप लोगों को और अच्छी तरह समझा सकूं। तो बच्चों, आज के लिए बस इतना ही। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।